हेलो स्टूडेंट्स, आपके बीच में doctor N K Sharma N K S learning campus में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। हाँ मित्रों, एक चीज़ और बता दें कि अभी जो ये पेपर हम जो आपको कराने जा रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर का, जिसमें 30 क्वेश्चन आते हैं GS के, क्योंकि अभी हैंड राइटिंग में एक स्टूडेंट ने ही लिखा है, इस वजह से आपको वही पेपर सॉल्व कराने जा रहे हैं। आपको बहुत जल्दी कंप्यूटराइज पेपर भी मिलेंगे। लेकिन अभी एक स्टूडेंट ने पेपर दिया है कि सर ये मेरे जो क्वेश्चन है ये सॉल्व करा दो, इस वजह से मैं आज उनको फिर सॉल्व कराने जा रहे हैं। ये मेरा तीसरा चौथा पेपर है। ये आप देखिए कि क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं। ये विगत वर्ष का आया हुआ है पेपर, जहाँ पर पूछा गया है कि क्वेश्चन GS में देखो कि किस टाइप में बन रहे हैं। अगर यही हम लोग मानक बनाकर अगर तैयारी करेंगे तो निश्चित है कि अगली परीक्षा में हम बहुत बेस्ट करेंगे। तो मेरा एक मानना यही है कि अगर वास्तव में आप कोई परीक्षा देने जा रहे हैं तो विगत वर्ष के पेपर ज़रूर आप सॉल्व करें। उससे क्या है, एक पेपर या सॉल्व करने से एक ट्रेंड मालूम होगा कि वास्तव में क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड क्या है। तो पेपर अगर सॉल्व करके नहीं जा रहे हैं तो आप ज़रूर है कि एक बहुत बड़ी गलती करने जा रहे हैं। तो जुड़े रहिए मेरे साथ और हम पेपर सॉल्व करवा रहे हैं। अभी तो हम बहुत अच्छे अच्छे करंट वाले भी क्वेश्चन लाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए GS का पेपर है असिस्टेंट प्रोफेसर का। तो आज ये हम GS का पेपर आपको कराने जा रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर का है। तीस क्वेश्चन आएंगे भाई, देखो ये तीस क्वेश्चन है। तो ये स्टूडेंट की बहुत ज़्यादा इच्छा थी कि सर पेपर सॉल्व भी करवा दो, तो ये लिख के क्वेश्चन लाए हैं, हैंड राइटिंग का है, तो थोड़ा सा देख लेना भाई। लोकसभा के संबंध में राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन सी शक्ति प्राप्त है? देखो अब देखो लोकसभा के संबंध में तो दिया बैठक बुलाना है, ठीक, तो ये नंबर एक हो गया बैठक बुलाना। नंबर दो क्या हो गया कि अनिश्चित काल के लिए स्थगित करना, और नंबर तीन क्या हो गया सत्रावसान हो गया, और नंबर चार क्या भंग हो गया। अब इसमें मुझे छांटना है कि कौन क्वेश्चन सही है, क्या एक चार होगा या एक दो तीन होगा या एक तीन चार होगा या एक दो तीन चार होगा। देखो यह भी सही है कि बैठक संयुक्त बुलाना, अनिश्चित काल ये गलत है, अनिश्चित काल के लिए नहीं करेगा। वासन का ये भी सही है, और जब ये पूर्ण बहुमत नहीं होता किसी सरकार को तो भंग कर देता है, तो ये भी सही है। यानी कि कौन आंसर हो जाएगा, एक हो जाएगा, दो है नहीं, तीन हो जाएगा और चार हो जाएगा, यानी कि एक तीन चार, यानी कि एक तीन चार, ये तुम्हारा आंसर राइट होगा। ठीक है, तो आंसर कौन राइट होगा? एक तीन चार। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा भ्रष्टाचार शब्द की परत में आता है? ठीक है, भ्रष्टाचार की परत में कौन शब्द आता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दिया है सरकारी पद का दुरुपयोग, बिल्कुल सही। नियमों का कानूनी और मानकों से विचलन, बिल्कुल सही, यानी कि एक हो गया, ये तुम्हारा दो हो गया। इसके बाद जब कार्रवाई आवश्यक हो तो कार्रवाई ना करना, ये तीन हो गया। इसके बाद क्या हो गया? लोक संपत्ति को नुकसान, ये चार हो गया। यानी कि ऑप्शन दिया है क्या केवल एक होगा या एक दो होगा या एक दो तीन होगा या एक दो तीन चार होगा, तो ये सारे क्वेश्चन की राइट है, तो एक दो तीन चार ये सही होगा। ठीक है, तो ये चीज याद रखना, एक दो तीन चार। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अधिनियम 1956 के अधीन डिग्री देने का या प्रदान करने के लिए क्या सक्षम है? ठीक है, तो यहाँ दिया है संसद के अधीन द्वारा स्थगित स्थापित विश्वविद्यालय है, विधानमंडल अधिनियम द्वारा स्थापित क्या है? विश्वविद्यालय है, भाषाई अल्पसंख्यकों द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय या संस्था है, या विश्वविद्यालय द्वारा समझी जाने वाली संस्था है। अब इसमें देखो आंसर छाटना है, एक दो, एक दो तीन या एक दो तीन चार, ठीक है, या एक दो तीन चार, तो इसमें आंसर हो जाएगा तुम्हारा कौन? एक दो तीन चार, ये आंसर राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस सुल्तान ने चालीसा ए तुर्क का दमन किया था? तो देखो चालीसा ए तुर्क का दमन किसने किया था? तो चालीसा ए तुर्क का स्थापना किसने, कोई तो स्थापना की होगी, है ना, और दमन किसने किया? तो चालीसा ए तुर्क की स्थापना, अगर इसकी स्थापना की बात करेंगे तो इल्तुतमिश ने की थी। किसने की थी? इल्तुतमिश ने की थी। और दमन किसने किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी दिया, मोहम्मद बिन तुगलक, बलबन दिया, सिकंदर लोदी दिया। तो दमन की बात आती है तो अलाउद्दीन खिलजी ने या मोहम्मद बिन तुगलक या बलबन ने। तो चालीसा तुर्क दमन बलबन ने किया था। किसने किया था? बलबन ने। ठीक है, तो चालीसा ए तुर्क दमन बलबन ने कर दिया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन याद रखना, कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन।
फिर दिया है कि किस सुल्तान की मृत्यु युद्ध भूमि में लड़ते हुए मरा था, यानी कि एक युद्ध हो रहा था, उस युद्ध में सुल्तान लड़ते हुए मारा गया था। ऐसा कौन सुल्तान था? दिया है जलालुद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी या मोहम्मद बिन तुगलक। तो देखो, युद्ध भूमि में लड़ते हुए अगर मारा गया तो इब्राहिम लोदी था। इब्राहिम लोदी जिस समय बाबर से युद्ध कर रहा था तो चारों तरफ से वो घिर गया। एक तरफ भागने का रास्ता था, तीन तरफ से घिरा, एक रास्ता था भागने का। तो उसके सैनिक बोले कि सुल्तान आप युद्ध क्षेत्र से भाग जाइए क्योंकि अब बच पाना मुश्किल है। तब सुल्तान का स्टेटमेंट ये था कि एक सुल्तान को युद्ध भूमि से अगर भाग जाएगा, जो मेरे विश्वास पात्र सैनिक इस रणभूमि में युद्ध करते हुए शहीद हो गए या सो गए, आज उनके साथ नाइंसाफी होगी अगर हम युद्ध क्षेत्र से भाग गए। मुझे युद्ध में लड़ते हुए उनके बीच सोना पसंद है, लेकिन युद्ध क्षेत्र से भागना नहीं। ये चीज बाबर के कानून में जब जाती है तो पहली बार एक दुश्मन की कब्र बनवाने वाला कौन ऐसा बादशाह था? तो याद रखना बाबर था। बाबर ने इब्राहिम लोदी की कब्र बनवाई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तो ये याद रखना, युद्ध भूमि में लड़ते हुए मारा गया। भारत का प्रथम विधि अधिकारी किस अनुच्छेद में आता है? देखो, भारत का पहला विधि अधिकारी किसे कहा जाता है और किस अनुच्छेद में आता है? तो याद रखना, प्रथम विधि अधिकारी जो है अटॉर्नी जनरल होता है, इसे महाअधिवक्ता कहते हैं। और ये आर्टिकल किसमें आएगा? पचहत्तर में आएगा, छिहत्तर में आएगा, अस्सी में आएगा, सतहत्तर में आएगा, तो अनुच्छेद छिहत्तर में। ये भारत का प्रथम विधि अधिकारी, इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। अब एक चीज और याद रखना, ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहता है, प्रसाद पर्यंत रहता है, ये चीज और याद रखना। तो ये चीज ध्यान देना कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, कौन कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर दिया है राष्ट्रपति राज्यसभा का अध्यक्ष होता है और शासनाध्यक्ष दोनों देखता है। संसद जो है सर्वोच्च न्यायालय है, ठीक है, उच्चतम न्यायालय संविधान का संरक्षक है, राज्य के नीति निर्देशन सिद्धांत वाद योग है, तो ये नहीं है।
हाँ, राष्ट्रपति राज्यसभा का शासनाध्यक्ष होता है, यह भी नहीं है, यह भी सही है। सांसद सर्वोच्च न्यायालय बात सही है, उच्चतम न्यायालय संविधान के संरक्षक है, तो इसमें कौन हो जाएगा? दो और तीन, यही आंसर हो जाएगा। किसे संसद के स्वीकृत प्रस्ताव के बिना राष्ट्रपति हटा सकता है? यानी संसद का जो स्वीकृत प्रस्ताव है उसके बिना भी वो हटा सकता है। किसको? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, राज्यपाल को, मुख्य निर्वाचन आयोग को, नियंत्रक महालेखा परीक्षक को, तो राज्यपाल को हटा सकता है। किसे हटा सकता है? राज्यपाल को। ये क्वेश्चन याद रखना कि राज्यपाल जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, तो इस वजह से ये हटा सकता है। अगला क्वेश्चन कि संसद का सत्र किसके द्वारा आहूत होता किया जाता है, यानी आहूत मीन्स बुलाया जाता है। तो बुलाया किसके द्वारा? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा स्पीकर, लोकसभा अध्यक्ष, है ना, राज्यसभा। देखो लोकसभा का स्पीकर या राज्यसभा का सभापति। अब देखो ध्यान देना, तो इसमें हो जाएगा राष्ट्रपति। आहूत कौन करता है? तो राष्ट्रपति, ठीक है। अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। भारत में सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? देखो सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? जनक थे लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। कौन थे? Lord Cornwallis. Lord Cornwallis जो थे ये जनक थे। इनकी भारत में कब्र है। कहाँ पर थी? भारत में कब्र है, यानी कब्र कहाँ है? गाजीपुर में हुए हैं। कहाँ है? तो गाजीपुर में है। तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस जनक थे। और किस दिन मनाया जाता है? तो 21 अप्रैल, 24 अप्रैल, 21 जून, 7 जुलाई। तो ये 21 अप्रैल को मनाया। कब मनाया? 21 अप्रैल का। तो ये चीज़ याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, ठीक है। सिविल सेवा जो तैयारी कर रहे हैं उन्हें ये तो चीज़ मालूम ही होना चाहिए। मौलिक अधिकार के रूप में निजता का अधिकार किससे अंतर्निहित है? स्वतंत्रता का अधिकार, जीवन व्यक्ति स्वतंत्रता का अधिकार, इसके बाद समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो यही क्वेश्चन सही हो, जीवन व्यक्ति स्वतंत्रता का अधिकार, ये राइट क्वेश्चन हो जाएगा। अगला, कौन सा सुशासन का साधन है? तो दिया सामाजिक लेखा परीक्षक दिया है, और इसके बाद शक्तियों का विभाजन दिया, नागरिक चार्टर्ड एक्ट दिया है, सूचना का अधिकार दिया है। तो इसमें एक चीज याद रखना, बस ये दूसरा हटा दो, बाद बाकी सब हो जाएंगे एक तीन चार, यानी कि आंसर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन देखिए कि एक राज्य के महाधिवक्ता का कार्यकाल होता है। देखो हर राज्य में एक महाधिवक्ता होता है, जितने राज्य हैं वहाँ एक महाधिवक्ता है, उसका जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्ष का होता है? चार वर्ष का, पाँच वर्ष का, छह वर्ष का, या निर्धारित समय सीमा नहीं है। तो याद रखना राज्य का महाधिवक्ता का निर्धारित समय नहीं होता है, ये चीज याद रखना। ये राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, राज्यपाल के, ध्यान देना, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत ये पद धारण करता है, ठीक है। राज्यपाल जब चाहे इसे हटा सकता है। किस राज्य में लोकसभा की सीटें सर्वाधिक हैं? अब दिया महाराष्ट्र दिया, तमिलनाडु दिया, राजस्थान दिया, वेस्ट बंगाल दिया। तो ये याद रखना कि महाराष्ट्र में 48 हैं, तमिलनाडु में उनतालीस हैं, राजस्थान में 25 हैं और पश्चिम बंगाल में 40 हैं। तो ये सीट का क्रम है, ठीक है। और चूंकि एक चीज जान लेना कि जब भी परीक्षा ASST.PROF होने वाली हो और कोई चुनाव हो रहा है उसके पहले होता है, तो वो जरूर याद करके जाना, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया देखो, तो इस वजह से ध्यान रखना ये भी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? देखो विचार की स्वतंत्रता, विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता, तो यही गलत है, ठीक है, बात बाकी सब सही। कांची का कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? प्रथम ने, नरसिंह वर्मन द्वितीय, नंदवर्धन, परमेश्वर। देखो कांची का कैलाश मंदिर तो नरसिंह ये आ जाएगा। ये किस वंश का था? तो ये पल्लव वंश का था। किस वंश का था? पल्लव वंश का था। और अगर यह एलोरा का पूछा जाता, एलोरा का कैलाश मंदिर पूछा जाता तो इसको लगाते ये राष्ट्रकूट वंश का था, ठीक है, राष्ट्रकूट वंश, तो ये याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई? प्रस्ताव उद्देशिका में कितने प्रकार की न्याय व्यवस्था की गई है? दो दिया, तीन दिया, चार दिया, एक दिया। तो तीन प्रकार के, कौन तीन प्रकार हो जाएगा? कि सामाजिक हो जाएगा, ध्यान देना, सामाजिक हो जाएगा, है, सामाजिक हो जाएगा, राजनीतिक हो जाएगा।
और आर्थिक हो जाएगा। ये हो जाएंगे तीन, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक, तीन प्रकार के। अगला है मौलिक अधिकार क्या है? वाद योग्य है या अनवाद योग्य है या लचीला या कठोर है? तो याद रखना मौलिक अधिकार जो है ये वाद योग्य है। तो ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार चार अनुच्छेद द्वारा प्रदान किया गया है। स्वतंत्रता का जो अधिकार है चार अनुच्छेद, अनुच्छेद 19 से 22 दिया है, अनुच्छेद 16 से 19 दिया है, अनुच्छेद 17 से 20 दिया है, अनुच्छेद 18 से 21 दिया है। तो याद रखना अनुच्छेद 19 से 22 जो दिया है ये स्वतंत्रता का अधिकार की बात करता है, याद रखना, ठीक है। गांधी जी का पहला, ध्यान देना, आमरण अनशन कौन था? अब सब लोग लगा देते हैं, गलत कर देते हैं, चंपारण लगा चले आते हैं तो गलत हो जाएगा। गांधी के चंपारण आंदोलन है, खेड़ा आंदोलन है, असहयोग आंदोलन है, भूदान आंदोलन है। तो असहयोग आंदोलन ये नहीं, असहयोग आंदोलन नहीं होगा, खेड़ा नहीं होगा, चंपारण नहीं होगा और भूदान नहीं होगा। अब देखो ये आप क्वेश्चन गलत दिया है, यहाँ पर होना चाहिए अहमदाबाद, गलत दिया है, अहमदाबाद, अहमदाबाद होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अहमदाबाद होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन वैसे ये गलत क्वेश्चन दिए, ठीक है। आमरण अनशन इन्होंने अहमदाबाद में पहली बार किया, ठीक। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है, किस वर्ष तक रहेगा? जो लोकसभा में सीटों की बात करी गई है, जो सीटों की आवंटन है वो कब तक रहेगा? 2031 तक रहेगा, 2026 है, 2022 है, 2035 है। तो याद रखना 2026 तक रहेगा, ठीक है। कब तक रहेगा? तो 2026 तक। भारत की वर्तमान में कौन सी अर्थव्यवस्था बन गया है? यानी कि तीसरी है, चौथी है, पांचवी है, छठवीं। भारत अर्थव्यवस्था पांचवी हो गई है। वर्तमान में भारत की जो अर्थव्यवस्था है आज हमारे लोगों पांचवें स्थान पर पहुंच गई है, ये चीज याद रखना, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य 2011 में कौन था? यानी 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला कौन था? तो मेघालय है, नागालैंड, केरल, तमिलनाडु। तो याद रखना मेघालय होगा। उत्तर प्रदेश में सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश सबसे कम, अब यहाँ कम की बात कर रहा है तो यहाँ दिया कानपुर दिया है, इटावा दिया, कौशाम्बी दिया, श्रावस्ती दिया। तो याद रखना श्रावस्ती हो जाए। कौन हो जाएगा? श्रावस्ती। महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। और श्रावस्ती कहाँ की राजधानी थी? कौशल की। और वास्तव में देखा जाए प्राचीन काल में सर्वाधिक साक्षरता श्रावस्ती में थी, लेकिन आज की कंडीशन ये है कि सबसे कम साक्षरता अगर उत्तर प्रदेश की पूछी जाए तो श्रावस्ती। और सबसे ज़्यादा पुरुष साक्षरता कहाँ? तो गौतम बुद्ध नगर है। और सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता कहाँ है? तो कानपुर नगर है। और टोटल में पूछा जाए तो गौतम बुद्ध, मेल फीमेल दोनों मिला के पूछा जाए तो गौतम बुद्ध नगर। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि दिया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में दो दशमलव कितना है? दो दशमलव चार प्रतिशत है, लेकिन वर्तमान में पॉपुलेशन की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है? देखो भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि में पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो 2.4 परसेंट है पूरे विश्व में, और वैसे देखा जाए तो सातवें स्थान पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ठीक है, तो परसेंट में 2.4, वैसे तो सातवें स्थान पर है, लेकिन पॉपुलेशन में पूछ रहा है तो प्रथम है, द्वितीय है, चतुर्थ है, इनमें से कोई नहीं। और यहाँ पर शब्द क्या लग गया है भारत में, ठीक है, वर्तमान की बात कर रहा है तो यहाँ पर हम लोग प्रथम पे आ जाएंगे, यानी कि वर्तमान में हम लोग प्रथम पर आ गए हैं, है ना। और पहले की अगर बात होती है ही तो अगर 2022 की बात करते तो हम लोग दूसरे पे थे, लेकिन 2023 की बात करें तो अब हम लोग पहले पे आ गए हैं। ठीक है, यानी कि चीन को पीछे कर दिया। मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए? यानी मंत्रिपरिषद के विरुद्ध, अगर मंत्रिपरिषद के विरुद्ध हमें अविश्वास प्रस्ताव लाना है तो सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? 50 हो या 30 हो या 40 हो या 60 हो, तो 50 राइट आंसर हो जाए। क्या हो जाएगी? 50। ये क्वेश्चन याद रखना, 50 होगी। ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखो, सत्ताईसवां क्वेश्चन, भारत में कानूनी विषय पर परामर्श कौन देता है? अब कानूनी विषय पर परामर्श कौन देगा भैया? तो अटॉर्नी जनरल है, विधि आयोग के अध्यक्ष हैं, उच्चतम न्यायालय है, मुख्य न्यायाधीश, या इनमें से कोई नहीं। तो अटॉर्नी जनरल, जिसे प्रथम विधि अधिकारी कहते हैं, प्रथम विधि अधिकारी, भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन है? तो यही है, याद रखना, विधि अधिकारी कौन है, याद रखना, ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। अगला अट्ठाईसवां क्वेश्चन, किस सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा या विधान परिषद। तो राज्यसभा का सदस्य उसका अध्यक्ष नहीं होता है, यहाँ पर उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। तो ये चीज याद रखना, ये आंसर। क्वेश्चन नंबर उनतीस, उनतीस नंबर देखो भाई कि निजी क्षेत्र में भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बन गई? करंट का क्वेश्चन कि निजी क्षेत्र में इस समय भारत की जो सबसे मूल्यवान कंपनी है वो कौन सी बन गई भाई? या देखो रिलायंस इंडस्ट्रीज है, या एचडीएफसी बैंक है, या आई आईसीआईसीआई है, या कोटक महिंद्रा है। तो याद रखना नंबर एक पर यही है और नंबर दो पर ये आ जाएगा और नंबर पाँच पर करीब ये, ये चार पे आ गई है, ठीक है। तो ये चीज पहली चीज, ये क्वेश्चन सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला और अंतिम क्वेश्चन देखिए भाई, तीसवा क्वेश्चन। तीसवा क्वेश्चन क्या है? तीसवा क्वेश्चन, तीसवा क्वेश्चन दिया, भारत में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? भारत में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य पूछा पूछ रहा है, तो एमपी दिया है, राजस्थान दिया, महाराष्ट्र दिया, वेस्ट बंगाल दिया है। तो क्षेत्रफल, यहाँ क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछ रहा है, वन क्षेत्रफल, ठीक है। क्षेत्रफल अगर देता सिर्फ क्षेत्रफल तब अलग होता, लेकिन वन क्षेत्रफल दे रहा है तो राजस्थान एमपी लगाएंगे, ठीक है। और क्षेत्रफल अगर देता तब सिर्फ ये वन हटा दिया जाता, क्षेत्रफल देता तो राजस्थान लगाते, लेकिन वन का प्रतिशत पूछ रहा है, वन का क्षेत्रफल पूछ रहा है तो एमपी लगाएंगे, फिर राजस्थान हो जाएगा, ठीक है, फिर महाराष्ट्र। तो ये क्वेश्चन है। अगर भारत में अभी उत्तर प्रदेश में वन का क्षेत्रफल अगर पूछ देता तब क्या करते? उत्तर प्रदेश में वन का क्षेत्रफल।
सर्वाधिक वन का क्षेत्रफल कहाँ है, तब क्या लगाते हैं हम? तब सोनभद्र लगाते हैं। क्या लगाते हैं? सोनभद्र में सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र। तो ये चीज़ याद रखना। और <clears throat> आज क्वेश्चन कितने थे? तीस क्वेश्चन थे। तो तीस क्वेश्चन आपके ये असिस्टेंट प्रोफेसर के आज मैंने सॉल्व करवा दिए और कल पुनः फिर आपको एक पेपर हम करवाएंगे। तो जुड़े रहिए मेरे साथ और देखिए आप लोगों का GS का कैसा पेपर बन रहा है, हम सॉल्व करवा रहे हैं। और विगत वर्ष में जैसे पेपर बनेंगे उसको भी हम सॉल्व करवाएंगे और करंट के क्वेश्चन लेके भी आएंगे, क्योंकि आगे चल के करंट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो जुड़े रहिए मेरे साथ, मिलते हैं अगली वीडियो में पुनः।